नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आपका स्वागत है आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगी मैं मैंने ऑनलाइन परवल के कुछ पौधे मंगाये हैं क्योंकि परवल का पौधे को बीच से उगाना काफी मुश्किल होता है उससे बहुत जल्दी जर्मिनेशन नहीं ह उपाता है तो इसलिए मैंने ऑनलाइन मंगवाया है और सबसे बड़ी बात यह है कि परवल के पौधे जो भी गार्डनर हैं सबजी लगाते हैं उन्हें पता होगा कि परवल में मेल और फीमिल फ्लावर अलग अलग पौधों में आता है एक ही पौधे में मेल और फीमिल फ मतलब उसका ब्रांच है तो इन दुन इन चारों को मैं लगाऊंगी मैंने लास्ट यह भी ट्राइ किया था पर वो सिर्फ मेल मेल वाला ही मेरे डाल मेरा लग पाया जिसके कारण से फ्लावर तो बहुत आए पर वो फल में कंवर्ट नहीं हो पाया परवल में कंवर्ट नहीं ह हो पाया तो इसलिए मैंने इस वर ऑनलाइन मंगवाया है यह मैंने देखा था एमेजन में कि मेल और फीमेल वह दोनों ही ब्रांच दे रहे हैं तो इसलिए पौधा तो अच्छा दिख रहा है बहुत बढ़िया पौधा दिया है उन्होंने बस अब यह लग जाए चल जाए और परवल का पौधा जो है वो बेल से लगता है टाल से उसके would you लगता है और यह देखिए उन्हों कितने अच्छे से जहां से मेंने मंगाया है कितने अच्छे से इस तरह से पैक करके दिया है इसमें दो मेल और दो फीमिल है तो इस तरह से मैं इसकी मिट्टी हटा दे रही हूँ कि क्योंकि ये मिट्टी काफी चिप-चिपी है इसमें रूट डबलप होने में काफी परिसानी होगी ये नरसरी वाले इसलिए लगा के रखते ताकि काफी देर तक ये नमी सोक के रखे तो मैं य जर के पास सही मिट्टी में हटा दे रही हूँ एक बहुत और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो ये देखी इस तरह से मैंने सारी जर के पास सारी मिट्टीयों को हटा दिया है मैं परवल के पौदे को अपने घर में लगा पाऊ पर मुझे अच्छा सूर्स नहीं मिल रहा था इसके पौदे के लिए तो इस वार मैंने देखा ये एमेजॉन पर तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा था तो इसलिए मैंने इसे मंगवाया क्यूंकि जिन लोगों पर न विव्यू अच्छी नहीं रहती थी तो इसलिए मैंने नहीं मंगवाया और ये देखिए एक वर मैंने अपनों मंगाए ठात तो मिल पस एक डाल तो है मेल का दो तीन डाल मंगवाय थे पर बाकी लगा नहीं ठीक से एक डाल लगा जो कि सिर्फ मेल का था फ्लावडिंग तो बहुत हुई पर फ्रूट में कनवर्ट नहीं हो पाया वो तो इस तरह से मैं अब इसे इसका जो बेल नूमा भाग है वो मैं मिट्टी के अंदर दबा दूँगी उसमें से और भी ब्रांच निकलेंगे और ये पत्यों वाला भाग उपर रखोंगी अब देखते हैं इसमें कितना ये परसेंट सक्सेस रेट निकलता है इसका मैं आगे भी आपको वीडियो में बताती रहूंगी कि इसका कैसा ग्रोथ हो रहा है ये देखी इस तरह से वेल जैसा जो भाग है वो अंदर मैंने लगा दिया है और देखते हैं बहुत कम गार्डनर के पास परवल का पौधा लगा होता है क्योंकि इसे लगाना काफी मुस्किल है सबसे बड़ी बात यही है कि इसके जो दोनों फूल है वो अलग-अलग पौधे में आते हैं तो इसलिए मुस्किल होता है इसे लगाना बांकि सबसे यह देखे मेरे पिछले साल का मैंने अब तक पचा के रखा इसे पौधा मैंने बचा के रखा था ग्रोध तो बहुत अच्छी हुई थी पर सिर्फ मेल फ्लावर ही इस पे आते थे तो यह देखे काफी बड़ा हो चुका है इसे भी मैं और भी जगह पे इसके बेल को लगा दूँगी क्योंकि यह बेल से ही लगता है जैसे कुंदरू का पौधा बेल से लगाया जाता है